Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में मैं आप लोगों को थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ कॉमन कैडर से रिलेटेड। अभी कुछ दिन पहले 23, 24 को कॉमन कैडर वगैरह और जितने भी उसके साथ एग्ज़ाम हुए थे, junior assistant, senior assistant, fire के, लॉ के, फाइनेंस के, सबके एग्ज़ाम के रिज़ल्ट आ गए। आप जाके वेबसाइट में तो देख ही लिए होगे। तो मैं अपनी तरफ से जो गाइड कर सकता हूँ वो बता देता हूँ। जैसे अभी पहले तो जूनियर असिस्टेंट और सीनियर असिस्टेंट है जो, उस केस में तो अभी कॉमन एक लिटरेसी टेस्ट भी होगा कंप्यूटर का, तो उस चीज़ पे ध्यान दें अभी वो लोग। कंप्यूटर लिटरेसी टेस्ट मतलब कि M S Word, M S Excel और पावर पॉइंट, ये तीन पे ही क्वेश्चन रहेंगे। यही तीन का आपको यूज़ भी आएगा ऑफिस में, तो इनके ऊपर थोड़ा थोड़ा पढ़ लें कहीं से भी अच्छे से, और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स वगैरह देख लें, टेक्निकल क्या चीज़ें हैं जो उस पर काम आती हैं, क्योंकि यही सब पे काम रहेगा और आपको ऐसी चीज़ें ही यूज़ में आएंगी जो आपको टिप टिप्स और ट्रिक्स अगर पता होंगी उसकी। तो एक्सेल में काम करना सब कर सकते हैं, लेकिन जिसको ट्रिक्स पता होती है ना वो एफिशिएंटली काम कर पाता है, फटाक से कर पाता है। आ, मैंने ये खुद भी देखा है, मतलब कभी कभार एक्सेल में कुछ करने पड़ते हैं हम लोगों को चीज़ें, तो समझ में आता है। एक एक्सपीरियंस बंदे बैठता है तो हम देखते हैं अच्छा ये चीज़ को ऐसे की जा सकती थी, ज़्यादा आसान पड़ता, तो ज़्यादा काम हो जाता है अगर आप एक्सपीरियंस नहीं है इन सब चीज़ों में तो, है ना। तो उस पर्सपेक्टिव से भी पढ़ाई करें कंप्यूटर लिटरेसी टेस्ट में, और आपका मेन सिलेक्शन उसी से ही होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट तो आपको एप्लीकेशन वेरिफिकेशन और कंप्यूटर लिटरेसी टेस्ट के लिए एलिजिबल हो गए हो आप, आ, लेकिन उसके बाद जब आप लिटरेसी टेस्ट और वेरिफिकेशन होगा उस पर सही पाए जाओगे तो आपको सिलेक्शन मिलेगा, है ना। तो जो उसको टारगेट कर रहे हैं, वैसे तो कम वैकेंसीज़ है, अगर उसको टारगेट कर रहे हो तो आप उधर ध्यान दीजिएगा। अब उसके बाद आते हैं कि मेन ये जो रिज़ल्ट आया है जितना भी है अच्छी बात है, जिसका नाम आया बहुत अच्छी बात है, सॉरी रोल नंबर आया अगर, तो अब ये लेकिन फाइनल लिस्ट नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ सीबीटी जो कंडक्ट किया गया उसका रिज़ल्ट है। आप थ्रू हो गए हो एक स्टेज, दूसरा स्टेज मेन है अभी, वो है एप्लीकेशन वेरिफिकेशन। वो लगता है कि हो जाएगा, लेकिन जो नीचे नीचे के लोग हैं जो एकदम बॉर्डर पे पास हुए हैं, वो उन पे तलवार लटक सकती है, मतलब सिलेक्शन फाइनल सिलेक्शन लिस्ट से वो आउट हो सकते हैं, क्योंकि वो मेन मेरिट में देखेंगे, जो शुरू के लोग होंगे उनको जितनी वैकेंसी है उसके हिसाब से फिल कर देंगे, बाकी नेक्स्ट रह जाएंगे, ऐसा हो जाएगा। और फिर कई लोग आते हैं, कई लोग नहीं आते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, फिर कई लोगों की कुछ प्रॉब्लम निकल जाती है वेरिफिकेशन में, तो उस वजह से और खिसक जाएगा पीछे रैंक पर।
सबका तो नहीं आएगा, इतना मान के चलिए आप, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। एक दूसरी चीज़ कि मार्क्स तो आप अपने देख नहीं सकते हो अभी, प्रॉब्ली मे बी फ्यूचर में अगर वो आ, आ, एक लिंक प्रोवाइड कर दें जहाँ पे मार्क्स देख सकें आप, तो आप थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि मेरा होगा कि नहीं होगा। लेकिन अगर नहीं देती है लिंक अथॉरिटी तो आप दूसरे एग्ज़ाम का प्रिपेयर करते रहिए। अब इसको छोड़ दीजिए, डॉक्यूमेंट आप इकट्ठा कर लीजिए और रख लीजिए, ठीक है। जब भी इसका मेल में कॉल आएगा तो आप चले जाइएगा, वेरीफाई करा दीजिएगा। लेकिन मीन वाइल आप दूसरे एग्ज़ाम का भी प्रिपेयर करते रहें। जैसे अगर मान लीजिए कि कॉमन कैडर के थे, लग रहा है निकल सकता है, नहीं भी निकल सकता है, तो आप एटीसी का भी अपीयर कर लीजिए अगर एलिजिबल हैं तो। मैथ्स फिज़िक्स कहीं भी पढ़ें अगर आप अपने सेमेस्टर में तो बिल्कुल आ, मतलब अप्रोच करें इस एग्ज़ाम को, क्योंकि ये एग्ज़ाम आपको ज़्यादा बेटर पे देगा, बेटर वर्क लाइफ देगा, बेटर मतलब इन्वायरमेंट देगा वर्क का, तो और थोड़ा ज़्यादा सिक्योर भी है, ऐसा समझ सकते हो। तो ज़रूर इस एग्ज़ाम के लिए पुश करें अपने आप को, है ना। लेकिन अगर बिल्कुल ही ऑप्शन नहीं है तो अगर मान लीजिए मैथ्स फिज़िक्स पढ़े ही नहीं है तो फिर तो कॉमन कैडर या फिर इसके इक्विवेलेंट कुछ ऐसा एग्ज़ाम देखना रहेगा आपको। तो इस तरह से अप्रोच लें, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। उसके बाद जैसे देखेंगे तो बहुत सारे Recruitment आए थे अभी एटीसी के। अगर आप उसके लिए प्रिपेयर कर रहे थे तो ज़र अपने प्रिपरेशन को ज़रूर अच्छे से देखें, क्योंकि दो तीन Recruitment हो गए बहुत शॉर्ट स्पैन में। अभी वाला जो Recruitment होने वाला है वो सत्ताईस तारीख को इसका एग्ज़ाम है, टेंटेटिव है पर वही मान के चलिए दो तीन Recruitment हो गए हैं एटीसी के, अच्छे खासे वैकेंसी पे, ऐसे भी नहीं कि कम कम वैकेंसीज आई थी। अगर उस लाइन में आप प्रिपेयर ही कर रहे हैं तो एक आध में तो निकल जाना चाहिए अटैम्प्ट में, मेरे को लगता है। तो ज़रूर कोशिश करिए एटीसी के लिए अगर कर रहे हैं तो। कॉमन कैडर में बॉन्ड वगैरह नहीं है तो बहुत अच्छी चीज़ है, तो वहाँ तो बचे रहोगे। अगर इसमें सेलेक्ट हो भी जाते हो तो, तो भी एटीसी के लिए अपीयर करिए, ज़्यादा बेटर पोजीशन मिलेगी। और कॉमन कैडर में डिपार्टमेंट कैसे मिलेगा, अलॉट होगा, ये तो आपको मतलब कहा नहीं जा सकता कैसे होगा, पर जितना मतलब मेरे को पता है वो वो कोई भी डिपार्टमेंट आपको देंगे, आपसे पूछेंगे नहीं ऐसे। अगर आपका प्रेफरेंस दे रहे हैं तो कोई भी आप चूज़ कर सकते हो। बेटर है मेरे को लगता है ऑपरेशंस वगैरह, क्योंकि उसमें आप थोड़ा इन्वॉल्व रहेंगे रनवे वगैरह में भी, और अंदर भी काम करेंगे बाहर भी काम करेंगे, ऐसा वाला हिसाब है। और लैंड मैनेजमेंट वगैरह जैसे है या फिर कोई और ऑपरेशन है, कमर्शियल वगैरह है, ये सब में आप ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहेंगे एयरप्लेन साइड, वो आप मतलब पेपर वर्क वगैरह में ज़्यादा इन्वॉल्व रहेंगे। हालांकि स्टेशन टू स्टेशन चेंज होते रहेंगी चीज़ें, मे बी आप दूसरे स्टेशन में लैंड मैनेजमेंट में काम करो, पहले स्टेशन में आप ऑपरेशन में रहो, तो आप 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 सबके लिए आप एलिजिबल हो गए हो, ऐसा है। तो आपको कहीं भी डाला जा सकता है। आ, पर मैं होता तो मेरे को तो मतलब ऑपरेशन ज़्यादा पसंद आता है आ, बाकियों के कंपैरिजन में। लेकिन आपको एकदम जनरल ड्यूटी चाहिए, पीसफुल चाहिए थोड़ा, आए अपना ऑफिस, पेपर वर्क वाले काम करें और चले जाएं, तो बाकी सारे डिपार्टमेंट ज़्यादा बेटर लगेंगे आपको, है ना। तो वैसे पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। मेरे को लगता है आपको अगर जानना है कि मेरे को कहाँ रहना है तो वो आप खुद एक्सपीरियंस करिए, मैं बोलूँगा। मेरे बोलने पे मत जाइए कि आपको ऑपरेशन पसंद आ रहा है थोड़ा उस पर काम किए और फिर दूसरे डिपार्टमेंट में काम किए, फिर तीसरे में किए कॉमन Cadre में ही, फिर फाइनली आपको पसंद आया तीन चार साल पाँच साल की सर्विस के बाद ये मेरे लिए ज़्यादा सही है डिपार्टमेंट, मैं उसमें रहता हूँ, तब आप अप्रोच करिए अपने सीनियर्स को कि हाँ मेरे को इस डिपार्टमेंट में डाल दीजिए, तब का तब करिए। अभी स्टार्टिंग में इतना मत सोचिए कि आ, मेरे को यही डिपार्टमेंट चाहिए, सब एक्सप्लोर करिए, जिस पे पसंद आता है उस पे चले जाइए, है ना। साथ ही साथ पढ़ाई का टच मत छोड़िएगा, मे not भी आपको ये पोजीशन पसंद ही ना आए, ऐसा भी हो सकता है, तो दूसरे एग्ज़ाम्स भी लिखते रहेंगे आप, ठीक है, ताकि मतलब कोई और बेटर अपॉर्चुनिटी दिख रही है अगर आपको तो वहाँ जा सकें। बॉन्ड तो है नहीं, तो बहुत अच्छी चीज़ है ये। तो वैसे देखें, बाकी फाइनेंस, फायर सर्विसेज, लॉ के लिए तो मुझे लगता है कि इतनी वैकेंसीज़ कहीं और आती नहीं हैं गवर्नमेंट पोजीशंस में, तो उनके लिए जिनका सिलेक्शन हुआ उनके लिए तो बहुत अच्छे बात है ये, क्योंकि गवर्नमेंट पोजीशंस बहुत कम रहती हैं ये सब में, है ना। सीनियर असिस्टेंट और जूनियर असिस्टेंट तो मैं अवॉइड करने बोल रहा था, लेकिन अगर मान लीजिए आपका बिल्कुल ही मतलब कहीं हो नहीं रहा है सिलेक्शन, एकदम ही वांदे हैं एकदम, तो ज्वाइन कर लीजिएगा और फिर कहीं और पुश करने की कोशिश करिएगा। जूनियर, जूनियर और सीनियर असिस्टेंट में तो मैं बिल्कुल बोलूँगा आपको कि कहीं एग्ज़ाम दे के और बेहतर पोजीशन में जाने की कोशिश करें, क्योंकि आप अथॉरिटी में ही रहेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा इनफैक्ट जूनियर एग्जीक्यूटिव बनने में ही आपको। फिर कब मैनेजर बनोगे, कब नहीं सीनियर मैनेजर बनोगे, पूरा सर्विस निकल जाएगा तब तक आपका, है ना। तो आपको ज़्यादा ग्रोथ मिल जाएगी, जल्दी आप आगे बढ़ सकते हो एक एग्ज़ाम दे के कंपेयर टू अगर आप लैडर चढ़ते हैं तो, ठीक। इससे और रिलेटेड अगर कुछ लगता है आपको तो बता दीजिएगा। मेरे को जितना लगता था कि मैं आपको इस पे हेल्प कर सकता था वो कर दिया हूँ। पढ़ा लिखा तो पाया नहीं, लेकिन मैं कोशिश करूँगा फ्यूचर में कि ऐसी कोई और वैकेंसीज आएंगी तो मैं ज़रूर कुछ अपने तरफ से इनपुट पढ़ा के आपको डाल दूँगा चैनल पे, तो आपको हेल्प हो जाएगी, है ना। तो यही था। इसके अलावा कुछ लगता है तो कमेंट डाल देना, मैं दूसरे वीडियो में मिलता हूँ फिर, ठीक है, बाय बाय।